ये है asus का नया laptop Asus VivoBook S15 OLED। इसमें 16 GB RAM है, LPDDR5 और 1 TB storage space दिया हुआ है, SSD। ये Intel Core i9 powered है और इसकी बेस्ट चीज़ ये है कि ये OLED display के साथ में आता है जो कि अमेजिंग क्लैरिटी प्रोवाइड करता है। चलिए इसे चेक करते हैं। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके लिंक है, वहाँ पर आप जाइए और वहाँ से आप asus के जो vivoBooks हैं उन्हें खरीद पाएंगे। चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ, देखते रहिए। तो ये है इसका बॉक्स पैक, बहुत ही सिंपल सी बॉक्स पैकिंग है। इस laptop के ऊपर ये फिल्म लगा हुआ था जिस पर जो की स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। ये जो डिस्प्ले है ये लो ब्लू लाइट फीचर के साथ में आता है, आंखों के लिए काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। TUV Rheinland certified है, आई केयर फ्लिकर फ्री है, 0.2 ms का response टाइम है और ये 100% TCI P3 true colour supports के साथ में आता है। HDR support भी इसमें दिया हुआ है। बॉक्स में आपको कुछ बुकलेट्स मिलने वाला है, पावर कॉर्ड और ये 90 वॉट का अडेप्टर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। अब ये जो अडेप्टर है ये इस प्रकार के कनेक्टर के साथ में आता है। बिल्ड और फिनिशिंग इसकी काफ़ी बढ़िया है, मेटालिक फिनिशिंग के साथ में आता है। और ये देखिए जो लिड है इसके ऊपर ये एक डिस्टिंक्ट डिज़ाइन पैटर्न दिया हुआ है। अंदर की तरफ भी वही सेम डिज़ाइन पैटर्न फॉलो किया गया है। ये देखिए मेटालिक सिल्वर फिनिशिंग। नीचे से जो laptop है इस प्रकार का दिखता है और यहाँ पर भी आपको कुछ डिज़ाइन एलिमेंट्स देखने को मिलेगा। खास करके ये जो ऑरेंज रबर पैड दिया हुआ है ये इसे एक अलग ही लुक देता है। और यहाँ पर ब्लैक रबर पैडिंग है। जो मॉडल है वो यहाँ पर मेंशन किया हुआ है Asus VivoBook S15। Speaker vents नीचे की तरफ दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए की स्पेसिफिकेशंस दिया हुआ है। ये Thunderbolt 4 40 Gbps fast data transfer support करता है। ये US military grade durability standards के साथ में आता है और इसका जो हिंज है 180 डिग्रीज तक बेंड हो जाता है, जो कि काफ़ी सिचुएशंस में काम में आ सकता है। जो हिंज मैकेनिज्म है ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी स्टडी है। यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये इंटेल ईवो प्लेटफॉर्म पर बेस्ड है। अब देखिए इंटेल ने कुछ स्टैंडर्ड सेट किया हुआ है जिससे जो यूज़र है उसे काफ़ी बढ़िया प्रीमियम लेवल का एक्सपीरियंस मिलता है। तो अगर कोई laptop वो स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है तो उन्हें ये ईवो बैच मिलता है। और इनफैक्ट जितने भी ईवो लैपटॉप्स हैं उन्हें आप आंख बंद करके ख़रीद सकते हैं। उनकी जो क्वालिटी है एकदम टॉप नॉच होने वाली है। इस laptop में बहुत सारी यूनिक चीज़ें हैं जिस पर आपका ध्यान एकदम इमीडिएटली जाने वाला है, जैसे कि ये एस्केप बटन। इसे देखिए, ये डिस्टिंक्ट ऑरेंज कलर दिया हुआ है। यही सेम कलर हमने नीचे की तरफ ये देखिए यहाँ पर भी देखा था। और दूसरी चीज़ जहाँ पर आपकी नज़र जाने वाली है वो है ये एंटर की, जिस पर अगेन ये डिस्टिंक्ट पैटर्न दिया हुआ है। कीज़ का साइज़ काफ़ी अच्छा है और जैसा कि आप देख सकते हैं ये बैकलिट कीज़ है, अंधेरे में लाइट अप होते हैं। इसका जो इंटेंसिटी है आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अगर आपको इसे ऑफ़ करना है तो आप ऑफ़ भी कर सकते हैं। ट्रैक पैड का साइज़ भी काफ़ी बढ़िया है। ये फुल फ्लेज्ड कीबोर्ड है। देख सकते हैं कि यहाँ पर न्यूमरिक पैड दिया हुआ है, एक सेपरेट न्यूमरिक पैड। खास करके न्यूमेरिकल एंट्रीज के लिए ये जो एरिया है काफ़ी काम में आ सकता है और बहुत सारे लोग हैं जो कि इस प्रकार का जो कीबोर्ड पैटर्न है अब वो चाहते हैं अपने laptop में, तो यहाँ पर आपको ये मिलने वाला है। डिस्प्ले की जो क्वालिटी है एकदम अमेजिंग लेवल की है। एक तो ये 15.6 इंचेस का डिस्प्ले है, ये OLED display है, DCI-P3 colour gamut support के साथ में आता है, 600nits brightness है और ये VESA CERTIFIED है। व्यूइंग एंगल्स भी इसके काफ़ी बढ़िया है। जब आप इस laptop को पहली बार ऑन करेंगे तो इसका जो डिस्प्ले है ये पहले ही नज़र में आपको इम्प्रेस करने वाला है। काफ़ी अमेजिंग डिस्प्ले है। इस laptop में बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपको इम्प्रेस करने वाली है। जैसे कि ये देखिए, जो फ्रंट कैमरा यहाँ पे दिया हुआ है, एक तो यहाँ पर ये स्पेसिफिक डिज़ाइन दिया हुआ है जिससे जब आप इस लिड को खोलते हैं तो काफ़ी आसानी होती है। और यहाँ पे देखिए ये फिजिकल बटन दिया हुआ है जिससे जो कैमरा है ये ब्लॉक हो जाता है। अब ये अनब्लॉक हो गया है। साइड से अगर आप देखें तो यहाँ पे भी देखिए किस प्रकार का ये डिज़ाइन पैटर्न यूज़ किया गया है। आमतौर पे ऐसा डिज़ाइन पैटर्न हमें लैपटॉप्स पर नहीं दिखता है, तो ये भी काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है। लेफ्ट हैंड साइड पर ये यूएसबी पोर्ट है और नोटिफिकेशंस हैं। ये है कॉम्बो ऑडियो जैक, ये है type C, USB port, HDMI port और ये जो पोर्ट है यहाँ पर आपको जो पावर अडेप्टर दिया हुआ है पिन, उसे डालना है। इसका जो स्पेक्स है ये भी काफ़ी बढ़िया है। 16 G B RAM, Intel Core i9 13 Gen powered है, विंडोज़ 11 होम एडिशन रन कर रहा है out of the box, 1 T B S S D और ये देखिए ये है P C Mark 10 score, ये है G P U Intel Iris Xe graphics और ये देखिए ये स्कोर मुझे मिला हुआ है 5535 और जो वीडियो एडिटिंग स्कोर है ये भी काफ़ी बढ़िया है 6761। अब देखिए इसका जो सीपीयू है ये बहुत ही पावरफुल है, इसके कारण ये बढ़िया स्कोर मिल रहा है। आप इस पर 4K वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे और क्योंकि ये OLED display है तो जो वीडियो एडिटिंग एक्सपीरियंस या फिर इन जनरल व्यूइंग एक्सपीरियंस काफ़ी अमेजिंग होने वाला है इस laptop पर। देखिए जब कभी आप कोई laptop खरीदते हैं तो आप अपना यूसेज देखिए, उसके हिसाब से जो laptop है वो खरीदिए। ये थिन और लाइट वेट भी है, इसका वज़न है तकरीबन 1.7 केजीज़ के आसपास और इसका जो थिकनेस है वो है 17.9 mm। ट्रैवलिंग के हिसाब से भी ये काफ़ी बढ़िया है। ये वाईफाई 6E सपोर्ट के साथ में भी आता है और इसमें ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है। इसमें ASUS iCool thermal technology use किया गया है, जिसके कारण ये जो laptop है हैवी एप्लीकेशंस को बहुत ही बढ़िया तरीके से हैंडल करता है। आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स मिलने वाला है और ये जो laptop है ये ज़्यादा हीटअप भी नहीं होने वाला है। बैटरी लाइफ भी इसकी काफ़ी बढ़िया है, almost up to one day का बैटरी लाइफ आपको मिक्स्ड यूसेज के तहत मिल जाएगा। अब ये जो वेरिएंट मेरे पास है सिक्सटीन जी बी रैम और वन टी बी स्टोरेज, इसका जो प्राइसिंग है ये है तकरीबन 1,34,000 के आसपास। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।